हेलो एवरीवन, मैं हूं देव और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel DEV MTR में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपकी सैलरी 15 से बीस हज़ार पे है या आपका जो बजट है वो तीस हज़ार से साठ सत्तर हज़ार के बीच में है और आप एक पुरानी सेकंड हैंड कार ख़रीदना चाहते हो, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सी कार लेनी चाहिए इतने बजट में। दोस्तों बहुत लोगों का सपना होता है कि मेरे पास भी एक गाड़ी हो, तो गाड़ी का सबसे बड़ा फ़ायदा दोस्तों ये रहता है कि आप किसी भी मौसम में घर से बाहर जा सकते हो, चाहे गर्मी का मौसम हो, चाहे वो जाड़े का मौसम हो, चाहे बारिश का मौसम हो, आप अपनी फैमिली के साथ कंफर्ट होकर लॉन्ग रूट पे भी जा सकते हो। अगर आप बाइक चलाते हो तो बाइक पे आपको पता है दो लोग ही जा सकते हैं। अगर आपको तीसरा पर्सन बिठाने की अगर आप सोचोगे तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा सोचना पड़ेगा कि मैं ले जाऊं या नहीं ले जाऊं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं उन छह गाड़ियों के नाम जो कि आपको OLX से या क्विकर से या आफ्टर मार्केट से या डीलर से आप कहीं से भी खरीदते हो तो इजीली आपको ये गाड़ियां 12 से 13 साल पुरानी गाड़ियां आपको तकरीबन तीस हज़ार से साठ सत्तर हज़ार के बीच में आराम से मिल जाएंगी। तो दोस्तों मैं बात करूं सबसे पहले मारुति सुजुकी की 800 गाड़ी के बारे में, तो ये गाड़ी जो है आपको 2006, 7, 8 मॉडल आप खरीद सकते हो पच्चीस हज़ार से लेकर 50-55 के हिसाब से। अगर गाड़ी की कंडीशन अच्छी है तो ये गाड़ी आपको पेट्रोल में 17 से 18 का माइलेज आपको लगभग निकाल कर दे देती है। अगर इस गाड़ी में आप सीएनजी किट इंस्टॉल करा लेते हो तो ये गाड़ी आपको बहुत ही बेहतरीन, मतलब कि 28 से 30 का माइलेज आपको निकाल कर दे देती है। मेंटेनेंस तो आप जैसा कि आप जानते हो दो से ढाई हज़ार रुपये में इसकी जो सर्विस हो जाती है आफ्टर मार्केट से दोस्तों, तो इस गाड़ी को भी आप खरीद सकते हो। तो दोस्तों बात करूँ अब मैं तीसरे नंबर की गाड़ी की, तो वो है दोस्तों टाटा की नैनो कार। ये गाड़ी आपको 634 सीसी में इसका इंजन मिलता है। माइलेज की बात करूँ तो लोकल में 17 से 18 का माइलेज देती है। ऑन हाईवे पर इस गाड़ी को चलाते हो तो 20 से चौ बाईस से 24 का माइलेज आपको आराम से निकाल कर दे देती है। प्राइस की बात करूँ तो ये गाड़ी आपको 2009, 10, 11, 12, 13 मॉडल की गाड़ी आपको तकरीबन पच्चीस हज़ार से लेकर आपको जो है पचपन से साठ हज़ार के बीच में बहुत ही टॉप कंडीशन की हाईएस्ट मॉडल की गाड़ी आपको आसानी से मिल जाएगी दोस्तों। तो इस गाड़ी को आप परचेज कर सकते हो। बात करूं दोस्तों चौथे नंबर की गाड़ी की, तो वो आती है सेवरले की स्पार्क कार। इस गाड़ी में आपको नौ सौ पचानवे सीसी का गाड़ी में इंजन मिल जाता है। इसके साथ ही इसका जो माइलेज है लोकल में 14 से 15 का लोकल में माइलेज देती है। हाईवे पर ये गाड़ी जो है तकरीबन 18 से 19 का माइलेज आराम से निकाल कर दे देती है। बात करूँ इसके सीएनजी के माइलेज की, तो ये गाड़ी आपको 25 से 26 का सीएनजी में माइलेज निकाल देती है। इसके साथ ही इसके प्राइस की बात करूँ तो दोस्तों इसका जो प्राइस जो है मार्केटिंग वैल्यू तो कम है, इसके हिसाब से इसका जो प्राइस मैं बता दूँ तो आपको 2007, 8, 9 मॉडल की गाड़ी आपको तकरीबन आपको मिल जाएगी चालीस हज़ार से लेकर साठ हज़ार के बीच में। डिपेंड करता है कंडीशन के ऊपर और बेचने वाले के ऊपर, तो आप उस हिसाब से डील कर सकते हो इस प्राइस के अंडर में इस गाड़ी की।
अब बात करूं मैं दोस्तों पाँचवें नंबर की गाड़ी की, तो वो है दोस्तों हुंडई की सेंट्रो जिंग कार। ये गाड़ी आपको 2005, 6, 7 मॉडल की गाड़ी तकरीबन आपको पैंतीस हज़ार से लेकर तकरीबन 50-55 तक आराम से मिल जाएगी। इस गाड़ी को भी आप खरीद सकते हो। एक हज़ार छियासी सीसी का तकरीबन इसका इंजन है। पेट्रोल में इसका जो माइलेज है वो 13 से 14 का है और ऑन हाईवे पर इसका जो माइलेज है वो 15 से 16 का देती है। इससे ज़्यादा ये गाड़ी माइलेज नहीं देती है। सीएनजी में भी इसका, इसका जो माइलेज है वो अच्छा खासा माइलेज है, तकरीबन आपको 25 से 27 का माइलेज आपको आसानी से मिल जाता है इस गाड़ी में। अब बात करता हूं मैं दोस्तों छठवें नंबर की गाड़ी की, तो वो है दोस्तों होंडा सिटी जेड एक्स। ये गाड़ी जो है सेडान कार है, बहुत ही प्रीमियम और फुली लग्जरी, फुली लोडेड। इस गाड़ी में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आपका बजट थोड़ा सा हाई है और आप सेडान कार का फीलिंग लेना चाहते हो तो ये गाड़ी आप खरीद सकते हो। इस गाड़ी में आपको 1500 सीसी का तकरीबन इंजन मिल जाता है। पेट्रोल के माइलेज की बात करूं तो बहुत ही कम माइलेज है। ये गाड़ी जो है तकरीबन 10 से 12 का पेट्रोल में माइलेज देती है। बात करूं माइलेज के सीएनजी की, तो सीएनजी में इसका जो माइलेज है वो 18 से 20 का आराम से निकाल कर दे देती है। और दोस्तों ये गाड़ी जो है 2005, 6, 7 मॉडल की गाड़ी आपको तकरीबन तीस हज़ार से लेकर सत्तर हज़ार के बीच में आसानी से मिल जाएगी। इस गाड़ी को आप सर्च कर सकते हो OLX quicker, जहाँ से भी आप लेना चाहते हो, डीलर से या किसी जानने वाले से आप ले सकते हो, खरीद सकते हो। बहुत ही अच्छी गाड़ी है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जो है छः गाड़ियाँ बताई हैं, उन गाड़ियों को आप परचेज कर सकते हो। बात रही दोस्तों इंश्योरेंस की, तो आप थर्ड पार्टी का इंश्योरेंस करा सकते हो। दो से चार हज़ार के बीच में इन सभी गाड़ियों का जो है तकरीबन इंश्योरेंस हो जाएगा। और बात करूँ दोस्तों माइलेज की, मैंने आपको बता ही दिया है। बात करूँ आप सर्विस की, तो सर्विस भी आप आफ्टर मार्केट से करा सकते हो। और जो है कम से कम दो से ढाई हज़ार रुपये में इन सभी गाड़ियों की ऑलमोस्ट सर्विस जो है हो जाती है आफ्टर मार्केट में। तो दोस्तों फाइनली मैंने इस वीडियो में जो है पाँच छः गाड़ियाँ थी लो बजट की, जो कि तीस हज़ार से सत्तर हज़ार के बीच में थी। और पंद्रह से बीस हज़ार अगर आपकी सैलरी थी तो उसके बजट के हिसाब से मैंने आपको पाँच छः गाड़ियाँ बता दी हैं। उन गाड़ियों को आप परचेज कर सकते हो, बहुत ही अच्छी गाड़ियाँ हैं। बात आती है दोस्तों मेंटेनेंस की, तो मेंटेनेंस के लिए मैं बता दूं आप सर्विस करा सकते हो आफ्टर मार्केट से। जो लोकल मिस्त्री होते हैं वो तकरीबन 300 से 400 रुपये सर्विस के लेते हैं। उसके बाद जो टोटल तकरीबन खर्चा आता है दो से ढाई हज़ार रुपये में आपकी आफ्टर मार्केट से सर्विस हो जाती है लोकल मार्केट में। और जो माइलेज मैंने आपका सभी गाड़ियों का बता दिया है ऑलमोस्ट। इसके बाद बात आती है इंश्योरेंस की, तो इंश्योरेंस के लिए आप पुरानी गाड़ी है तो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस करा सकते हो। 2000 से लेकर 4000 तक के बीच में इन सभी गाड़ियों का इंश्योरेंस हो जाएगा। तो दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको वाकई ये वीडियो अच्छी लगी या आपके लिए हेल्पफुल थी तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और मेरे Dev MTR चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और प्रेस कर देना बेल आइकन को, जिससे कि मेरी सारी वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास चली जाए।